Good morning students students आज हम हिंदी में चैप्टर 16 की स्टडी करेंगे, चतुर वानर। नदी के किनारे जामुन का एक वृक्ष था। उस पर रक्तमुख नामक एक बानर सुख से रहता था। करालमुख नामक एक मगरमच्छ भी वृक्ष के नीचे रेत पर आकर बैठ जाता था। उनका परिचय धीरे धीरे मित्रता में बदल गया। दोनों मित्र रोज घंटों बैठकर एक दूसरे से बातचीत करते। बानर अपने मित्र को पेड़ के मीठे रसीले जामुन तोड़कर देता। मगरमच्छ कुछ जामुन अपने आप खाता और कुछ अपनी पत्नी के लिए ले जाता। एक दिन मगरमच्छ की पत्नी ने अपने पति से पूछा, तुम रोज ऐसे मीठे और स्वादिष्ट फल कहाँ से लाते हो? मगरमच्छ बोला, नदी के किनारे जामुन का एक पेड़ है। उस पर एक बानर रहता है, वह मेरा मित्र है, वही मुझे ये फल देता है। मगरमच्छ की पत्नी ने कहा, तुम्हारा मित्र रोज ऐसे स्वादिष्ट फल खाता है, फिर तो उसका हृदय भी मीठा और स्वादिष्ट होगा। तुम मुझे अपने मित्र का हृदय लाकर दो, मैं उसे खाना चाहती हूँ। मगरमच्छ ने कहा, प्रिय, वह मेरा मित्र है, रोज़ फल देकर मेरा उपकार करता है। ऐसे मित्र की हत्या करना घोर निंदनीय पाप है। मगरमच्छ की पत्नी रूठकर बोली, यदि तुमने मेरी बात न मानी तो मैं आत्महत्या कर लूँगी। मगरमच्छ को मित्र की हत्या का कार्य घृणित लग रहा था, परंतु पत्नी की हठ के आगे विवश था। वह वानर का हृदय लेने चल पड़ा। पेड़ के पास जाकर उसने बानर को पुकारा, मित्र, तुम्हें मेरी पत्नी ने भोजन पर बुलाया है। तुम्हें मेरे साथ चलना होगा, नहीं तो वह मुझे घर में नहीं घुसने देगी। बानर ने कहा, मैं तो स्थल पर रहने वाला हूँ, मैं पानी पर कैसे चल सकूँगा?
मगरमच्छ ने उत्साह से कहा, मैं तुम्हें अपनी पीठ पर बैठाकर ले चलूँगा। मगरमच्छ का आग्रह देखकर बानर उसकी पीठ पर सवार हो गया। मगरमच्छ तेज चाल से जल में बढ़ चला। जब वह गहरे जल में पहुँच गया और उसे निश्चय हो गया कि बानर कोशिश करने पर भी किनारे पर नहीं जा सकता तो उसने अपनी पत्नी की इच्छा बानर के सामने प्रकट कर दी। बानर को मृत्यु सामने खड़ी दिखाई देने लगी, परंतु उसने धैर्य नहीं खोया। क्षण भर में उसने अपनी रक्षा का उपाय सोच लिया। उसने मगरमच्छ से कहा, तुमने यह बात मुझे पहले क्यों नहीं बताई? मित्र की पत्नी के लिए अपना हृदय तो क्या प्राण देने में भी मुझे संकोच नहीं है, परंतु अपना हृदय तो मैं वृक्ष की कोटर में छोड़ आया हूँ। अब मुझे शीघ्र किनारे ले चलो, मैं तुम्हें अपना हृदय दे दूँगा। मगरमच्छ को बानर की बात पर विश्वास आ गया और वह उसे शीघ्रता से किनारे पर ले आया। किनारे पहुँचते ही बानर उछलकर उछलकर पेड़ पर चढ़ गया और बोला, अरे दुष्ट, तू विश्वासघाती तो है ही, मूर्ख भी है। तूने यह नहीं सोचा कि क्या वृक्ष की कोटर में भी हृदय रखा जा सकता है? जिस प्रकार तूने मुझसे छल किया, उसी प्रकार अपने प्राण बचाने के लिए मैंने तुझसे छल किया। अब भाग जा और यहाँ कभी मत आना। मगरमच्छ को अपनी मूर्खता पर बड़ी ग्लानि हुई। वह अपनी मूर्खता पर पछताते हुए वहाँ से चला गया। अब इस चैप्टर के कुछ शब्दार्थ हैं, उसे हम स्टडी करेंगे। बानर, बानर मीन्स होता है बंदर, मंकी। परिचय, परिचय मतलब होता है जान पहचान, इंट्रोडक्शन। रसीले, रसीले माने होता है रस भरे, जूसी। स्वादिष्ट, स्वादिष्ट माने होता है जायकेदार, डिलीशियस। उपकार, उपकार माने होता है भलाई, बेनिफैक्शन।
स्थल स्थल माने होता है भूमि, लैंड। आग्रह आग्रह माने होता है प्यार भरी जिद, इंसिस्टेंस। मृत्यु मृत्यु माने होता है मौत, डेथ। प्राण प्राण माने होता है जीवन, लाइफ। कोटर कोटर माने होता है खोखर, the hollow of a tree. विश्वासघाती विश्वासघाती माने होता है धोखेबाज, ट्रेटर। ग्लानि ग्लानि मीन्स होता है लज्जा, शाम। ये शब्दार्थ आपको लर्न करने हैं और इस चैप्टर को अच्छे से रीड करना है।